बिज़ेपि विधायक रमेश मिंदुला ने राहूल गांधी को इंदौर से चुनाव लड़ने का न्योता दे दिया ने मेरा अगरा है कि उनकी जगा आप इंदौर से राहूल गांधी को टिकट दीजिए हमारा इंदौर मोदी जी का परिवार है ये परिवार राहूल गांधी को कम से कम साथ लाख वोट की हार का उपहार दे कर विदा करेगा और हाँ यह हैंकार नहीं विश्वास है तो राहूल गांधी को चुनाव लड़ने का न्योता जो है बीजेपी की तरफ से दिया गया है रमेश मेंदोला ने ये न्योता दिया है उनका ये कहना है कि कहां जीतू पटवारी को बली का बखरा बना रहे है राहूल गांधी को बेजिए यहां से चुनाव लड़वाईए कम से कम साथ लाख वोटों से हरा कर जलता विदा कर देगी राहूल गांधी को ये बड़ा बयान रमेश मेंदोला ने दिया है क्या कुछ का है सुनिया आप दे इस बीच कॉंग्रेस के पूरो विधायक कुणाल चौधरी ने भाजपा विधायक रमेश मेंदोला पर पलटवार करते हुए कहा कि काई बार चुनाव जीतने के बावजूद भी उन्हें अब तक मंत्री नहीं बनाया गया वो लाइम लाइट में रहने के लिए इस तरह के बयान देते रहे हैं तो वहीं बीजपी ने राहूल गांधी के अपनी परपरागत और मेठी और राइबरेली को छोड़ने पर सवाल खड़ी किये हैं कई बार लाखो वोट से जीतने के बाद उनको पार्टी ने हशिये पर डाल रखा है ना मंत्री बना रहे हैं ना उनको कोई महापोर लड़ाया जिस पर प्रकार के इस्तिति उनके साथ कर रखी है तो थोड़ा सा हो सकता है मानसिक संतुलन खराब हुआ होगा और कहीं न कहीं अपनी पार्टी में केस तो इधर उधर बड़बोला पन करके चीजे बनाने का काम करें सिर्फ इसकी कोशिश मेरा निवेदन है विदाही जी चिंता नहीं करें राहुल जी वायनाड से सांसद है मेरा आप से निवेदन है कि मोधी जी से निवेदन करो कि वो वायनाड से जाके चुनाव लड़े साथ तो छोड़ो दस लाग से हराखे वहां से मोधी जी को भेज़ें वायनाड में अधी प्रधान मंत्री जी चुनाव लड़ने जाते है तो मुझे लगता है कि राहुल गांदी जी को वायनाड चोड़के फिर आगे किसी त्रिलंका जाना पड़ेगा